अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, हम Social Entrepreneurship में इन्वॉल्व Key concepts के बारे में बात कर रहे हैं। पहले हमने लफ्ज़ सोशल को डिफ़ाइन किया, फिर हमने टर्म एंटरप्रेन्योरशिप को डिफ़ाइन किया। एक तीसरी टर्म जो बार बार जिक्र आता है वो Social Problem है कि सोशल एंटरप्रेन्योर्स जो हैं वो सोशल प्रॉब्लम्स को हल करने की कोशिश करते हैं। तो ये सोशल प्रॉब्लम्स क्या हैं? Social Problem एक ऐसी सिचुएशन, एक ऐसी कंडीशन या एक ऐसा बिहेवियर है जिससे ज़्यादातर लोग माशरे में नेगेटिवली इफ़ेक्ट होते हैं। ना सिर्फ इफ़ेक्ट होते हैं बल्कि सोचते हैं कि इसको ठीक करने के बारे में कुछ किया जाना चाहिए। इस लिहाज से Social Problem जो है उसके पांच की पॉइंट्स बनते हैं। जब तक मैं इन पॉइंट्स को गो थ्रू करती हूँ, आप अपने जहन में Social Problem की कुछ एग्जाम्पल सोचिए। मैं इन पॉइंट्स को गो थ्रू करने के बाद कुछ एग्जाम्पल्स मेंशन करूँगी। आप देखिएगा क्या आपके जहन में जो चीज़ें आई हैं वो मैंने जो प्रपोज़ की हैं उनसे मिलती हैं या कितनी डिफरेंट हैं और क्यों। Social Problem के पांच करेक्टरिस्टिक्स होते हैं। Number one, it's a situation which is disliked by majority of the people. मुआशरे के ज़्यादातर लोग उस कंडीशन को नापसंद करते हैं। क्यों नापसंद करते हैं? क्योंकि इसके हार्मफुल इफ़ेक्ट्स होते हैं। का लोग खुद उस प्रॉब्लम में शामिल हों या ना हों उस अमल में, उस रवैये में, लेकिन उन पर असर होता है। उसके बाद लोग जब समझते हैं कि ये एक ख़राब गलत सिचुएशन है जिसको ठीक करने की ज़रूरत है, अगरचे वो उसमें हिस्सा नहीं ले रहे, लेकिन जो उन पर नेगेटिव हार्मफुल इम्पैक्ट आ रहा है उसकी वजह से उनके अंदर एक रिकग्निशन है, एक रियलाइजेशन है कि इस सिचुएशन को ठीक करना चाहिए, वरना इसके असरात ज़्यादा हो सकते हैं और ज़्यादा लोग और मुख्तलिफ़ तरीक़ों से इसकी लपेट में आ जाएंगे। Social Problem अमूमन एक एबनॉर्मल बिहेवियर होता है या वो एक डेविएशन होती है जो हमारे माशरे के आम नॉर्म्स हैं, जो एक्सेप्टेड तरीके हैं चीज़ों को करने के, उनसे जब कोई अलग कुछ करने की कोशिश करता है तो वो Social Problem बन जाता है।
Social problems by nature static नहीं होते कि एक मसला हुआ और वो उसी तरह रहा हमेशा। Social Problem चूँकि उसमें एजेंट इंसान होता है, इंसानों के सोशल प्रॉब्लम्स होते हैं और इंसान बदलते हैं वक्त के हिसाब से, सिचुएशन के हिसाब से और लोगों के हवाले से, तो Social Problem भी बदलते रहते हैं और इस लिहाज से ये ट्रिकी होते हैं कि इन्हें हल करने के जो तरीके हैं उन्हें भी साथ-साथ अडेप्ट करना पड़ता है। तो ये वो पांच करेक्टरिस्टिक्स हैं जो किसी प्रॉब्लम के होंगे तो हम उसे Social Problem कहेंगे। अब मैं आपको एग्जाम्पल से फ़र्क समझाती हूँ। Traffic problem, is it a social problem और नॉट? ट्रैफिक प्रॉब्लम मुआशरे के ज़्यादातर लोगों को नेगेटिवली इफ़ेक्ट करती है? नहीं, क्योंकि जो सड़क पे निकलेगा, जो ट्रैफिक में शामिल होगा, उसको वो डायरेक्टली इफ़ेक्ट कर रही होगी। जो लोग घरों पे बैठे हैं, जो सड़कों पे नहीं हैं, कहीं और हैं, उनको इफ़ेक्ट नहीं कर रहा। जबकि इसके मुकाबले में अगर हम पॉवर्टी की बात करते हैं तो ना सिर्फ गरीब शख्स खुद उससे मुतासर होता है बल्कि पूरा मुआशरा पॉवर्टी से मुतासर होता है। मसलन एक अमीर आदमी जो है वो उसको हमेशा डर रहता है कि गरीब लोग चोरी डाके की तरफ माइल हो जाएंगे, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन हो जाएगी, जो कि गवर्नमेंट का कंसर्न है। इट मीन्स तकरीबन सारे लोग वो अपने घर पे बैठे हों, खुशहाल हों या जो भी हों, वो समझते हैं कि इसको हल करने की ज़रूरत है, पॉवर्टी को एड्रेस करने की ज़रूरत है। और पॉवर्टी की शक्लें हमने देखा है मुख्तलिफ़ औक़ात में, मुख्तलिफ़ इलाकों में मुख्तलिफ़ हो सकती हैं। तो पॉवर्टी एक Social Problem है। सोशल एंटरप्रेन्योर्स जो हैं वो सोशल प्रॉब्लम्स को एड्रेस करते हैं, क्योंकि बिजनेसेस जो हैं वो तो प्रॉफिट के लिए होते हैं, वो लोगों के मसले हल करने के लिए ही नहीं हैं, वो गुर्बत दूर करने के लिए नहीं हैं, वो लोगों के करप्शन के मसले हल करने के लिए नहीं हैं, जहेज़ का मसला हल करने के लिए बिजनेसेस या गवर्नमेंट्स काम नहीं करती। तो ये वो काम है जो हमने जैसे पहले कहा था मार्केट्स और गवर्नमेंट्स नहीं करती, इसलिए सोशल एंटरप्रेन्योर्स सोशल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हैं। Thank you.